आज हम पेपर सॉल्फ कर रहे हैं बेटा, A-Level Accounting का पेपर और February-March 23 का जो हमारे पास recent पेपर अवेलिबल है, उसको हम सॉल्फ कर रहे हैं और हम पेपर 3 सॉल्फ करेंगे आज, Financial Accounting पेपर में आगे बढ़ते हैं बेटा, देखते हैं सबसे पहले हमारे पास एक insert paper होता है और एक question paper होता है, मैं question आपके लिए read कर रहा हूँ, पहला question जो है, वो J Limited के नाम से, J Limited is a manufacturing business, it applies a rate of factory profit of 20%, इसका मतले है बेटा, वो mark-up कितना charge कर रहे हैं, factory profit जब वो बोलता है, तो वो mark जिन ना बोले, तो हम assume करते हैं, by default वो mark-up होता है, तो बेटा अगर आप देखें, यहाँ पर को data दियावे, year end हो रहा है, हमारे 31st December 22 के अंदर, और बहुत सारा हमें data दियावे, insert के अंदर, जिसमें sales revenue है, purchase of direct material है, direct labor है, factory overhead है, administrative expenses and selling and distribution cost है, raw material के हवाले से बता रहा है, work in progress क के हवाले से बता रहा है, unrealized profit पर आगे चल के बात करते हैं, finished goods inventory at 1st January, तो यह data हमें available है, insert के अंदर, और आगे जो data है, वो question number 2 का है, इसका मलग question number 1 का, जो basic data वो यही available है, तो sir इसकी requirements के है, requirements के लिए हमें दूसरा paper पर जाना पड़ाएगा, और यह question paper है, इसके अंदर requirements लि है, वो factory वाले अपना profit क्यों charge करते है, ओ level में तो हम यह पढ़ते थे, कि factory को कोई हक नहीं है profit charge करने का, और सारा का सारा profit कौन charge करेगा, जी, वो charge करेगा outlet, factory का का काम है, सिफ product को बना कर outlet को दे देना, और फिर outlet का का काम है, कि उस पर वो कितना profit रखते हैं, लेकिन that's not true for A- levels, A-levels में हमें पता है, कि जो factory है, वो भी हमारा एक profit center है, वो सिफ cost center नहीं है, profit center का मतलब, factory के पास भी यह खासिल है, कि वो अपना पहले profit रखेंगे, और outlet on top of that, वो भी अपना profit रखेंगे, तो हमें बताना, अगर factory अपना profit रखेंगे, तो क्या फाइदा होता, एक तो य यह है, अगर वो कहते है, outlet वाले के यार, आप हमसे profit क्यों charge कर रहे हैं, हम तो आपके अपने है, तो factory वाले कहते हैं, कि अगर आप यह product भार से भी जाके खरीदेंगे, तो भी आप उनको भी तो profit देंगे, तो बहुत जब आप भार वालों को profit दे रहे हैं, तो आप हमें ही profit देते हैं, तो देखते हैं, कुछ mark scheme में क्या examiner ने points लिखे हैं, theoretical, transfer price can benchmark with the price at which goods could be bought from external supplier, देखे वो ही बात कि इसने, कि अगर हम भार से खरीदे हैं, तो हम यह देखना चाहरे हैं, यह product हमें कितने की मिल लई है, तो इतना ही profit जो वो factory अपना रखेगी, ताके भार वालों क profit देने से बेतर है, कि हम अपने ही लोगों को profit दे, this provides relevant information to the business to make decisions whether to make or buy the product, तो बेटा इससे यह पता लग जाता है, business को कि यह product अगर हम बाहर से खरीदे तो हमें इतने की मिल लेए, और यह product अगर हम खुद बनाये तो हमें, यह कितने की पढ़ रही है, तो यह make versus buy decision में यह च profit रखती है, इससे क्या होता है, इससे responsibility accounting आती है, responsibility accounting क्या होती है बटा, कि पूरी organization के हर area के लिए कोई ना कोई responsible होगा, तो इससे यह फाइदा होता है, कि जब factory profit नहीं रखती थी, तो factory के पास को incentive नहीं था, cost को control करने के लिए, क्या मतलब जी, factory वाले कहते हैं, कि हमें जित कि पूरी cost को pass on कर देंगे, किसको, outlet को, इसलिए factory वाले मेहनत नहीं करते थे, cost को control करने के, क्योंकि वो कोई responsibility नहीं ले रहे थे, उनके पास को incentive भी नहीं था, cost को control करने का, लेकिन अब, चुके हमें यह पता है, कि factory वालों को यह पता है, कि अगर हमारी cost जादा लग गई, तो हमें आगे से price जादा नहीं लेगी, हमारी product तो उतने में ही खरीदेंगे, outlet वाले, तो factory वाले यहाँ पर अपनी पूरी जान मारेंगे, और वो अपनी cost को क्या करेंगे, control करेंगे, तो यह basically यहाँ पर point है, responsibility accounting, this allows responsibility accounting in the business, जो manufacturing department है, is treated as a profit center, देकि मैंने शुरू में बताय यह था, एक cost center होता है, एक profit center होता है, cost center का काम है, इसे product बनाएं, और वो आगे cost को pass on कर दे, लेकिन profit center का का काम यह है, कि वो cost भी incur कर रहा है, और वो revenue भी earn कर रहा है, और in other words, वो profit कमा रहा है, तो factory वालों के पास incentive है, कि वो अपनी cost को क्या करेंगे, control करेंगे, ताकि provision for unrealized profit account बनाना है, जिसको आप कहता है, PUP, provision for unrealized profit, provision का आपको पता है, nature क्या होता है, credit, तो balance brought down हमेशा कहां आता है, जी credit side पर आता है, थोड़े सा मैं आपको background बता दूँ, वैसे तो आपने पड़ा भाई होगा, provision for unrealized profit क्या होता है, unrealized profit यह होता है, कि जब factory में product बेची, outlet क और outlet में वो goods आगे नहीं बेची, factory माल बेच रही है, outlet को, लेकिन outlet से यह माल अभी तक आगे नहीं बिख पाया, इसका मतलब factory से जो goods गई है, outlet में, outlet के पास अभी तक वो goods पड़ी भी है, closing inventory में, इसका मतलब बेचा, factory में जो profit चार्ज के आउटलेट से, वो profit अभी तक realize न तो यह कहलाता है unrealized profit तो बेटा unrealized profit provision जब भी हम बनाते हैं आप हो बता है provision का nature credit होता है तो balance BD हमेशा कहाता है credit पे तो बेटा यह हम calculate करता है finished goods के उपर और opening inventory पे जितना factory का profit है वो कहलाएगा opening unrealized profit अब हम देखते हैं बेटा question के अंदर यह question paper है हमारा और हमार पर opening inventory कितनी है अगर आप देखो बेटा है यहाँ पे finished goods की opening inventory पढ़ी है first January पे transfer price, transfer price के होता है sir transfer price वो price है जो factory charge कर रही है किसे outlet से, इसका मतलब इसमें factory का profit already add हुआ हुआ है, तो transfer price मतलब वो selling price है जो factory ही charge कर रही है outlet से अचा अब सवाल ही आता है sir, यह जो transfer price selling price इस पे markup percentage लगती है margin याद रखें बेटा, selling price पे हमेशा लगती है margin percentage लेकिन हमें जो percentage दी दी है वो हम assume कर रहे है markup, कैसे इंतादर लगा है sir आपने, अगर सिर्फ factory profit बोले तो वो markup होता है अगर margin होगा तो वो हमें खुद बताएगा सभी, अगर कुछ नहीं बताता तो markup होता है, आपको बता है selling price पे markup नहीं लग सकता, तो हम क्या करेंगे बेटा, हम यह करेंगे कि markup को convert करेंगे किसमे, margin में और markup से margin में जाने का आपने formula बच्पन में पढ़ा होगा formula होता है, markup upon 100 plus markup, सही है जी तो हमें यहाँ पे transfer price दी भी है price पे margin लगता है, इसलिए हम markup को margin में convert करेंगे, formula क्या markup upon 100 plus markup markup कितना है, 20% 20 upon 120 करते हैं, तो आगरी opening inventory का unrealized profit, इसका मतलब बेटा outlet में जो goods पढ़ी भी है, साल के शुरू में, इसमें factory का profit इतना है, अच्छा आप देखें, इसका जो normal format होता है, इसमें हम ये भी करते हैं, कि यहाँ पे हम बाद वकाद आपने देखा होगा, factory profit हम लिखते हैं यहाँ पे, जितना इस साल factory ने profit चार्ज किया है, और फिर हम income statement लिखते हैं, यहाँ पे debit side पे, जो के कहलाता है realized profit, सभी है, लेकिन वो कब हम लिख सकते हैं, जब हमने manufacturing account पहले ही बना लिया हो, लेकिन अगर आप देखें, इस question में manufacturing account अभी हमने नहीं बनाया, part B में हो कहता है, directly आपको provision account बनाओ, और part C में हो आपसे गालेबन manufacturing account बना रहा है, तो बिटा, जब तक हमें factory profit हमें पता नहीं है, और आपको पता है, part B अगर हम solve कर रहे हैं, तो जो addition information है, वो हम अभी use नहीं कर सकते हैं, क्योंकि पार्ट C के लिए हमें दीवी, सही है, तो अब हमें factory profit तो यहां पे नहीं पता, सिर्फ हमें देखना होगा, बिटा, कि unrealized profit कितने से बढ़ गया, या कितने से कम हो गया, यह कैसे बदा चलेगा, सर, हम देखते question paper पढ़ते हैं, और यहां पे बता रहा है, unrealized profit increase हो गया है, decrease हो गया, अगर अगर unrealized profit इस साल बढ़ गया, तो बेटा, जब provision जब बढ़ता है, तो उसको हम क्या करते हैं, credit करते हैं, अगर आपको याद हो, अगर आप उसको relate करें, provision for doubtful debts है तो आपने पढ़ाते हैं जब microwave बढ़ता तो हम एंट्री बनाते है, income statement debit और provision credit, provision बटा है, जब भी provision बढ़ेगा तो उसको हम credit करेंगे, और हम यह entry बनाएंगे, income statement debit और provision credit, provision जो बढ़ता है, वो हमारे लिए एक तरीके का expense होता है, तो यहां पर हम 600 से अपने provision को बढ़ा देंगे, तो opening provision कितना पढ़ा है, बटा, 4400, और 600 से increase हो गया, तो दोनों को add कर देंगे, और जो closing provision आगया, बटा, balance CD वो आगया, हमारा 5000, और यह जो balance CD है, यह अगले period में क्या बन जाएगा, balance brought down, तो चाहे तो उसमें हम dates भी डाल देता है, 1st January opening है, income statement में हमें यह year end की date है, 31st December में भी year end की date, और फिर इसके ब statement होता है, यह आता है debit side पे, realized profit के नाम से, और credit side पे यहाँ पे हम लेखते है, factory profit, तो वो format भी सही है, वो बनाना चाहिए आपको, लेकिन उसके लिए हमें factory profit चाहिए होगा, और factory profit यहाँ दियावा नहीं था, क्योंकि वो जब तक हम नहीं निकलेगा, जब तक हम manufacturing account नहीं बन हमसे मांगा गया है manufacturing account, तो कुछ additional information दीवे, बटा question paper में वो हम पढ़ लेते हैं, क्यरे said, direct labor cost include 3,000 for workers repairing factory machinery, आपको पता है, direct labor में वो cost होती है, जो traceable होती है, अगर workers ने machinery को repair किया है, तो वो direct labor में नहीं आना चाहिए, बटा, वो factory overhead में आना चाहिए, manufacturing यह factory overhead, office equipment, जिसकी cost थी 10,000, जो के हमने buy किया है, कब January में, वो उसको हमने classify किया as a factory machinery, जो के गलत किया, office equipment, बटा, income statement में इसका सारा जाता है, calculation, लेकिन हमने इसको treat कर लिया as a factory machinery, और वो किया दोनों को हम depreciate करे है, at the rate of 10% per annum using straight line method, तो इसका बटा, बटा, depreciation हमने चाहत तो करनी पड़ेगी, लेक हम इसको, गलती से हमने इसको factory machinery treat किया है, अब हम इसको factory machinery के बजाए, office equipment जब classify करेंगे, तो इसकी जो depreciation है, वो manufacturing account में नहीं जानी चाहिए, बलके वो जानी चाहिए, income statement में, सही, और J Limited ने obtain किया एक loan, और loan लिया गया है, बटा, किसके लिए delivery van को buy करने के लिए, और जो interest on loan होने, वो किया रहा है, हमने कहां पर charge कर दी है, selling and distribution में, तो interest and loan, बिटा, normally selling and distribution में हम नहीं लिखते है, बलके interest on loan को हम लिखते है, finance cost के अंदर, सही है जी, तो अब हम बनाते है, manufacturing account, और देखते है, manufacturing account कैसे बनेगा, manufacturing account, बिटा, हमीश्या हम बनाते है, two columns के अंदर, और जिस पढ़ते है, सवाल में, data कहां दियावाई, जी, purchase of raw material दियावाई, sir, और अगर आप देखो, यहाँ पर, बिटा, opening inventory नहीं दी, opening और closing inventory देने के बजाए, examiner ने एक चालाकी किये, और चालाकी यह किये, किये, कि बता दिये, increase in direct material inventory, तो बिटा, अगर increase in material बता रहा है, इसका म अगर closing inventory कितनी होगी, 1160, तो हमें काम करते हैं, अगर increase करना inventory को, तो opening inventory नहीं लिखते है, क्योंकि वैसे भी हमें given नहीं है, हम purchase of raw material लिख देते हैं, purchase of direct material, और अगर inventory increase हो गई, मतलब जितनी opening थी, closing उससे जाधा होनी चाहिए, हम closing inventory को यहां minus कर देते हैं, इसका मतलब inventory 0 से क 1160 तो यह increase कराएगी, और आप हो पता है raw material का जो total होता है, इसमें और भी चीज़ें आ सकती है, opening यहां पर है नहीं, और carriage inward आ सकता है, और purchase return आ सकता है raw material का, जो कि चीज़े given नहीं है, और आप हो पता है raw material का जो final answer होता है, वो कहलाता है cost of raw material consume, अगर हो सके तो यह labels जाल है, examiner जो है, वो proper working देखना चाहता है, direct material के बाद बेटर जो दुसी चीज़ आती है, वो आती है direct labor, direct labor का दुस्सा नाम होता है production wages या factory wages, direct labor यहां पहली दी यह 196-200, लेकर अगर आप देखें इसमें एक मस्ती थी, और मस्ती यह labor cost में गलती से इन्होंने machinery repairing का खर्चा डाल दिय पेटा, वरकर अगर machinery repair कर रहे हैं, तो वो direct labor में नहीं आता, direct labor में से वो पैसे जो हम labor को दे रहे हैं, जो के product को बनाने के लिए दे रहे हैं, सही यहां पे machinery को सही करने के जो पैसे हैं, यह overhead में जाना चाहिए, तो मैं काम करते है, 3000 जो हम direct labor में से minus कर देते हैं, और उसको क अहां show करते थे सर, production overhead में, आपको बता, direct material, direct labor और रिकोड चीज़ भी आती है, direct expense, जो कि यहां पर है नहीं, direct expense, यह royalty, और आपको बता, sum of all direct cost, अगर हम करें, they are known as prime cost, अगर सारी direct cost को add करें, prime cost, अगर सारी direct cost को add करें, prime cost, अगर prime cost के बाद बेटा, क्या आता है, हमार पास, factory overhead या production overheads, या manufacturing overheads बात एक ही, क्या question में, सर, पहले से हमें factory overhead देवें, बिलकुल, question में, अगर आप देखें, factory overhead पहले हमें, 85,000, लेकिन यहां पे एक confusion है, और एक problem है, और वो problem यह, बिटा, किया रहा है, कि जो office की equipment थी, गलती से हमने इसको classify कर दी, factory machinery, और इसका मतलब यह, बिटा, कि हम यहां पे machinery की depreciation already charge कर चुक होंगे, कैसे बड़ा चला, क्योंकि जब factory overheads ने already calculate कर लिया है, तो आपको बता है, depreciation भी वो already record कर चुका होगा, तो हम एक काम करेंगे, बिटा, कि इन्होंने जो 10,000 पे 10% depreciation चार्ज किये, जो कि factory overhead में चार्ज किये, वो factory overhead से हटा क हम कहां ले जाएंगे बिटा, वो हम लेकर जाएंगे, income statement में, अगर हमने बनानी हुई तो, तो हमें काम करते हैं, कि जो वो factory overhead को 1000 minus कर देते, depreciation, और यह 3000 के सर, इस पे हमने पहले working कर ली थी, यह जो workers को हमने पैसे दिये थे, यह factory overhead में आना चाहिए, ना कि यह labor में आना चा करते हैं, prime cost plus factory overhead गर हम दोनों add करते हैं, तो यह आ गई हमारे पास, इसका भी कोई नाम नहीं है, नाम अलूम अफ्राद है, लेकिन इसमें भी एक और हमें adjustment करनी पड़ती है, कोशिश करें, यह value भी आप लिख दिया करें, कभी कबार examiner खुश होके, इसका भी एक mark दे रहत किkgता है, को ऑपनिंग कितना है, क्लोजिं कितना है, examiner ने क्या किया बटा, यह बताया है, decrease in work in progress, इसका मतलब बटा, जो incomplete goods हैं, वो decrease होई है, अगर incomplete goods बटा, decrease होई है, इसका मलें completed goods क्या हो रही हैं, increase हो रही है, अगर incomplete goods कम हो रही है मतलब completed goods जो है वो बढ़ रही है तो हम add करते हैं कि decrease in work in progress इसकी logic यह होती है कि एक तरफ incomplete goods है और एक तरफ completed है तो अगर incomplete कम हो रही है तो इसका मतलब completed बढ़ रही है और अगर incomplete goods बढ़ रही है मतलब completed क्या हो रही है कब चुछ पर नेट जारता है। और पॉसिंगो क्लोंगत और अगर जारा है लेकिन यहां पर आपको बता है फैक्टरी भी जो है वो अराम से नहीं बैठेगी और फैक्टरी वाले ठीक्टरी वाले बहुता है profit रखेंगे पहले ही, तो factory profit कितना है, 20% तो हमें काम करेंगे, यह जो production cost है इसमें 20% जो हो markup add करेंगे, मैंने आप उच्छुरू में बताया था अगर factory profit कुछ न बताया तो हमेशा markup होता है, क्योंकि हम यह apply करते है directly manufacture account में factory cost के उपर, तो हमें cost divi होती है, और normally जो percentage होती है markup, तो हम इसमें add करतेंगे 20%, 496,000 पे 20% apply करेंगे, markup आगया दोनों को add करते हैं यह आजाएगी transfer value of finished goods transfer value of market value of finished goods का मतलब यह है, कि यह वो price है, जिसके उपर factory goods बेच रही है किसको अपने ही outlet को outlet को जब हम माल बेचेंगे तो इतने पैसों में बेचेंगे transfer value of factory value of finished goods सही है जी, तो बेटा next requirement देख लेते हैं इस question में क्या और कोई requirement है manufacturing account भी हमने बना लिया और बेटा, next requirement है statement of profit and loss बनाना statement of profit and loss बेटा, इसका मतलब हमने income statement बनानी है, income statement statement का दूसरा नाम होता है statement of profit and loss तो बेखते हैं, income statement कैसे बनेगी income statement तकरीबन तो सेम ही है जैसे हम soul trader की income statement बनाते थे और बेटा, सबसे पहड़े क्या आता है sales revenue और आपर पता है, revenue जो आता है वो हमेशा finished goods का आता है क्योंकि हम raw material नहीं बेशते रहे होते है हम finished goods बेच रहे होते है revenue यहाँ पर दिया वह है, उसको आज़ेटेज लिख देता है revenue के बाद आता है, cost of sales sales return बगरा है नहीं, अगर होगा तो हम वो भी minus करेंगे, cost of sale में आ जाती है, opening और closing opening inventory जो आती है यहाँ पर और closing आती है वो हमेशा finished goods की आती है और finished goods में भी हम लेते है transfer price, transfer price वो price है जिसके अंदर factory का profit already include हो चुका है सही है, तो अब हम देखते है transfer price कहा साईगी, opening inventory के अगर आप देखें, transfer price हमें already दीवी है, जोके 26,400 वो हम लिख लेंगे यहाँ दरके हमेशा transfer price लेते है अगर हमें cost price दीवी होगी तो हम इसमें क्या करेंगे, बिटा, factory का markup add कर लेंगे, और हमारे पर आजएगी transfer price, बिटा, फिर उसमें हम add करेंगे transfer value of finished goods transfer value of finished goods कहां से हम add करते है, purchase of finished goods का क्या logic होता है sir, इसकी logic यह बिटा के, जैसे अगर हम apple store है तो हमारे पास तकरीबन चीज़ है तो apple की होंगी, लेकिन देर में भी situation, जब हमारे पास कुछ customers ऐसे भी आ रहा है, जो के android के users है, तो अगर कोई android का user आके charger मांगता है, या जो है data cable मांगता है, type c cable तो बजाए इसके के हम इसको भगात है कि apple store है, बाहर board नहीं देख रहे, तो मैं android की चीज़े मांग रहा हूँ, हम यह भी कर सकते हैं कि कुछ goods हम चाहना से या किसी supplier से खरीद के रख लें, तो in that case हम purchase अब finished goods भी यहाँ पर add करेंगे फिर जो closing inventory है वो भी हमें चाहिए finished goods की, लेकिन problem यह है कि यहाँ पर closing inventory हमें दी भी नहीं finished goods की तो sir, अगर closing inventory हमें नहीं दी भी finished goods की, तो हम कैसे निकालेंगे अगर आपको याद हो कि अभी हमने थोड़ी देर पहले एक चीज़ बनाईए, PUP account provision for unrealized profit account अगर आप देखो बिटा, opening unrealized profit था, 4400 इस साल profit unrealized बढ़ गया 600 से, इसका मतलब बिटा, closing unrealized profit कितना रहा, 5000 तो बिटा, अगर यह 5000 unrealized profit है, जो कि finished goods पे लगा होगा और यह 5000 जो है वो profit है, तो अब हमें निकालने है transfer price, कैसे निकालेंगे बिटा, यहां markup और margin की मदद लेंगे सवाल में हमें markup दियोगे 20% तो बिटा, अगर यह 5000 20% है on cost, तो सवाल यह आता है, cost price कैसे आएगी तो हमें काम करेंगे बिटा, जो 5000 है, अगर यह 20% है हम इसको divide कर देंगे किसे 20% से, तो हमार पा क्या आजाएगी, cost price आजाएगी, 5000 is 20% of X, तो X कितना होगा बिटा, हमारा जो X आ रहा है, वो आ रहा है 25,000 इसका मतले बिटा, factory की जो cost है, वो 25,000 है, और factory में profit रखना है, इस पर 5000 तो इसका मतले यह goods हमने outlet को कित्रे में बेची होंगी बिटा, outlet को इक goods बेची होंगी हमने 30,000 की, तो हम cost price और markup दोनों को add कर लेंगे बिटा, तो हमार का क्या जाएगी, transfer price आ जाएगी तो transfer price आ जाएगी हमार पर 30,000 तो इस तरीके से अगर cost price दीवी होती है, तो हम markup लगाके transfer price निकाल सकते हैं, अगर transfer price दीवी है तो margin लगाके profit निकाल सकते हैं, और अगर हमे profit दियागा, unrealized profit तो इसकी मरत से हम cost या transfer price निकाल सकते हैं, तो बेचा opening inventory में अगर हम add करते हैं, transfer value closing inventory minus करते हैं, तो यह क्या जाएगी, cost of sale आ जाएगी revenue में से अगर हम cost of sale minus करें तो क्या आ जाता है, gross profit अगर कोई other income होती है, तो इसको add करते हैं, लकिन यहां पर कोई other income given नहीं है, पर directly हम जाते है expenses में, यहां जो expenses है उसको हम expenses नहीं बोलते हैं इसको हम कहते है, non production overhead और non manufacturing overhead यह non production यह non manufacturing overhead होते हैं, इसमें कौन से expenses आते हैं, इसमें outlet के expenses आते हैं, जैसे administrative expenses, अगर आप सवाल में administrative expenses दे रहे तो क्या इसकी कोई other information दी भी है, other information जो है यह पढ़ लेते हैं, admin expenses में क्या कोई मस्ती थे नहीं admin expenses में यह बता रहा है, selling and distribution में मस्ती है, कि हमने loan लिया है, loan का interest हमने का चार्ज कर दिया, selling and distribution में, और एक और मसेला यह बता रहा है, कि यह factory का machinery था, sorry, यह office का equipment था, लेकिन गलती से हमने इसको treat कर दिया था, factory machinery और इसकी वज़ाए से हमने depreciation का चार्ज करती थी, factory overhead में जो कि नहीं करना चाहिए था, तो अब हम काम करेंगे, बता कि factory overhead को हमने कम कर दिया था, 1000 से लेकिन यह जो depreciation है, अब यह का चार्ज करेंगे, income statement में सही जी, तो यह income statement चुके office का equipment है, तो depreciation भी कहा जानी चाहिए, office में और office का जो overhead है, यहाँ पर admin के नाम से, तो पहले से हमें admin दिया था, और इसमें 1000 जो depreciation है, office की वह add कर देंगे, आपको पता है manufacturing account में हर वो चीज जो आती है, जो factory से related आती है, तो प्रोड़क को बनाने की जितनी भी cost है वो जाती है manufacturing account में, और लोगों को बनाना, भाई, लोगों को बनाना के वो हमारी product खरीदें, तो वो कहां जाती है, सारी चीज़ें वो जाती है income statement में, लोगों को बनाना, जैसे selling, marketing, advertising, यह सारी चीज़ें आती है, उसके बारे, बिटा, selling and distribution, selling and distribution हमें पहले से दियाव है, बस इसमें काम यह करना है कि जो finance cost है, उसको हम selling and distribution में, चार्ड नहीं कर सकते हैं, उसको हम अलग से show करते हैं, तो अब यह जो सवाल है, यह company से related है, जैसा कि इसने बताया उपर कि यह manufacturing setup है, यह क्या है, यह company है, यह कहाँ लिखाव है, J limited है, सही है, तो company में आपको पता है, जो loan का interest होता है, finance cost, इसको बाकी expenses में show नहीं करते हैं, बलके उसको अलग से हम highlight करते हैं, तो यह सारे expenses हमने minus कर दिये, non manufacturing overhead कि outlet के, अभी यह जो हम income statement बना रहे है, यह outlet की बना रहे है, और यह जो profit आएगा, इसको profit from operations कहते हैं, यह profit before interest, यह operating profit बात है कि है, तो यह profit from operations आगे, अब इसमें से हमें interest अलग से minus करना पड़ेगा, किस नाम से बेटा finance cost के नाम से, और finance cost यहां में पहले ही दिवे, तो अब profit आता है, normally यह तो profit for the year कहलाता है, लेकिन यहां पे हम इसको लिखते है profit from trading, profit from trading क्यों लिखते हैं, यह जो हमने profit income statement बनाई, profit and loss, यह से outlet की बनाई है, यह apple store की बनाई है, लेकिन हमें profit से apple store का नहीं निकालना, बलके पूरे apple corporation का निकालना, तो जो apple की factory है, जो के आईफोन बना रही है, ipad बना रही है, उसका भी profit हमने यह पर add करना है, तो उसका profit add करने का तरीका यह है, इसमें हम add करेंगे factory का realized profit, realized profit बेटा, वो profit होगा जो factory ने profit रखा किससे है? outlet से, लेकिन outlet ने भी गोड्स आगे बेज दी, तो यह कहला हैगा factory का realized profit, अब यह कैसे हैगा बेटा, सबसे पहले तो हम इसमें factory profit लिखेंगे, और अभी आप देखें, थोड़ी देर पहले हमने manufacturing account में factory profit लिखा था, कितना profit बेटा हमने charge किया, 99,200, यह factory profit है, तो सबसे पहले हम यहाँ पर factory profit लिख देंगे, जितना हम already calculate कर चुके using manufacturing account, फिर इसमें unrealized profit की adjustment करेंगे, सवाल में इसने बेटा, clearly बता दिया है, कि unrealized profit बढ़ गया, तो बेटा, again, अगर unrealized profit बढ़ आए, इसका मतलब रियलाइस profit क्या हो रहा है, कम हो रहा है, increase in provision इसने इसे unrealized profit बढ़ गया, वो हम क्या करेंगे, यहाँ पर minus कर देंगे, इसका मतलब बेटा, 99,200, इस साल हमने profit चार्ज किया, किसे, अपने ही outlet से, जिसमें से 600 का profit क्या, unrealized है, तो क्या बाकी profit realize हो गया, इसकी ऐसी मिसाल है, अगर मैं बोलू, बेटा, मैंने इतने पैसे कमाया, लेकिन मुझे doubt है, कि इतनी income मेरी मुश्टबे है, सभी doubtful income, तो अगर मैं बोलू, सर, इतनी income मेरी हराम है, खुदाना खास्ता, तो बाकी income मेरी क्या हलाल है, तो मैं अगर हिस्सा अलग कर दूँ, हराम वरी income का, तो यह मेरी हलाल income हागई, तो बेटा, यह वो profit है, जो हमने कमाया, outlet से, apple store से, for example, और यह वो profit है, जो बेटा, हमने कमाया, किस से, factory से कमाया, तो उनों को add कर देंगे, तो बेटा, यह overall profit आ जाएगा, तो overall profit इस साल हमने इतना, जो है, वो find किया है, overall profit इतना जो है, आन किया है, बेटा, next requirement पर जाते है, question में, next requirement किया है, manufacturing account भी बना लिए, statement of profit and loss भी बना लिए, next requirement है, हमने कुछ data दिया है, sales manager, जो J Limited का, उसने receive किया है, एक sales order, for a value of $40,000 from a new customer in a country, that J Limited has never traded with, तो बेटा, एक order आया है, एक विदेश से order आया है, और एक ऐसा मुल्क है, जहां सक, आज तक हमारी रसाई नहीं गई, और आज तक हमने इनके साथ business नहीं किया, यह जो new order है, J Limited का, यह, जो हमें मिरा है, यह earn करेगा, same gross profit margin, तो profit margin तो उसमें उतना ही मिला है, जितना हमें अभी मिला है, लेकिन एक additional हमें transportation cost, इंकर करनी पड़ेगी, तो मतलब वो जो दूसरे विदेशी देश से, यह जो आया है हमारे पास order, यह कहरे है भाई, कि delivery हम नहीं उठाएंगे, delivery खुद आप हमें करवा करते हैं, हमारे country में, जिस पर 9,000 dollar हमारा खर्चा हो रहा है, हमें advice करना है, sales manager को whether or not, J-Limited should accept the sales order, क्या हम यह order accept करें हैं ना करें, justify your answer, support your answer with relevant calculations, तो अगर आप देखें बिटा, यह five marks की requirement है, जब भी वो advice बोलता है, तो एक mark तो clear advice का आपको मिलेगा, कि भाई J-Limited should accept or should not accept this order, एक mark आपको मिल गया, चाहें आप advice start में दे रहें हैं, end में दे रहें, that's up to you, और दुस्री बात यह बिटा, आप आपको four marks मिल रहें, तो चार आपने points देनें, दो financial देनें, यह ऐसे कर लें, कि एक जो दो point इसके दे दे, आपका whether we should accept the order, और दो points इसके दे दे, whether we should not accept the order, तो बिटा हम देख लेते, कुछ सोच लेते, क्या फाइदा नुकसान होगा, पहली बात पो हमें देखना पड़ेगा, कि इस order पर हमें profit कितना होगा, तो यह बुलने, उतना ही gross profit margin मिलेगा, जितना भी मिलना है, तो हमें यह निकालना पड़ेगा, कि अभी gross profit कितना हो रहा है, margin पहले निकालेंगे, फिर जो revenue हो रहा है, 40,000 उस पर हम GP margin लगाएंगे, तो हमारे पर profit आजाएगा, GP आजाएगा, उसमें से फिर हम यह additional transportation cost, वो माइनस करेंगे, तो इससे हमें पता लगेगा, कि overall profit हमें कितना हो रहा है, तो देखते बिटा, क्या workings जो वे examiner नहीं हमें बताई हैं, existing overall gross profit margin, हमने calculate किया, including factory, तो पहले तो पिटा, हमने अपना profit calculate किया, अगर आप देखो पिटा, एक तो profit जो हो मिल ला है, किसको outlet को कितना gross profit मिल ला है, 344,400, और एक जो profit मिल ला है, वो factory को मिल ला है, कितना 98,600, तो दोनों को अगर हम add कर लें, तो profit हो रहा है कितना पिटा, और एक further profit है 98,600, जो कि किसका है, जो कि है आपका factory का, तो overall profit आ रहा है, देखे हैं, हमारा gross profit 443,000, और इसको अगर हम divide करते, revenue से revenue कितना है, 96,000, तो हमारे पाद GP margin मिल ला है, 47.33%, तो इतना हमारा GP margin है, और यह जो नया order हमें मिला, इसकी revenue किया है, इसकी selling price कितनी नया order की, selling price है 40,000, तो अगर हम 40,000 पर लगा दे 47.33%, तो हमें यह पता लग जाएगा, कि कितना हमें profit मिल ला है, बिल्कुल, यह limited को जो profit हमने generate किया, 40,000 का 47.33%, यह आजाएगा हमारा gross profit, और इसमें से एक additional cost जो हमें लग रही है, क्या है, transportation के और minus कर दें, तो overall हमें profit मिल ला है, 9.432, तो बिटा, obviously नदर आ रहा है, financial grounds पे, यह project हमारे लिए, यह जो order है, यह अच्छा है, एक तरीके की decision making का part है, और अच्छा है क्यों है बिटा, क्योंकि यह हमें कमा कर दे रहा है, कितना, 9.432 dollars, सही है, तो acceptability में यह लिख देते हैं, कि भाई, इसको हमें accept करना चाहिए, कि हमें additional profit मिल सकता, 9.432, और क्या लिख सकते हैं, बिटा, accept करने में यह भी लिख सकते हैं, कि अगर आज हमें इतना business दे रहा है, तो future में और business देगा, non financial भी कुछ point raise कर सकते हैं, चुकि यह order हमारे country का है भी नहीं, दूसरे country से order आया, तो एक ऐफी नई market, जो कि untapped है, जो कि आज तक हमने, जहां पर हमारी access नहीं है, तो वो एक नई market हमें मिल जाएगी, तो business को expand करने के लिए बहुत अच्छा होगा, नई markets में अगर हम जा सके तो, इससे बहतर क्या होगा, क्योंकि आपके मुल्क के हालात आपको पता ही है, हर मुल्क के हालात ऐसे ही होते हैं बाराल, तो जिब भी आप नई business में जाते हैं, तो यह बहुत ज़ादा अच्छा होता है, किन के लिए, business owners के लिए और management के लिए, एक opportunity है बिटा, to expand the business in the new market, बिल्कुल, और क्यों reject करना चाहिए, बिटा reject इसलिए करना चाहिए, क्योंकि यह नई market है, इसके बारे में हमें इतना पता नहीं होगा, और जितनी भी international trade होती है, आपको पता है, उसके साथ कुछ inherent risk होता है, और वो risk यह होता है, कि भाई time zone का problem हो सकता है, और जो है वो foreign exchange का problem हो सकता है, और को government की तरब से कोई restrictions हो सकती है, सही है, कोई political problems हो सकते हैं, तो यह कुछ नुक्सानात है, हावर entering a new market may be significantly risky, वाई, due to political reasons, pestle analysis यहां पर आप अब लाए कर सकते हैं, political आपने पढ़ा होगा, pestle analysis, political, economical, social, technological, यह सारे मसाल, सही, ecological environment वगरा, तो political reasons है, exchange rate के problems हो सकते हैं, यह में also the increase in other administrative costs, वो के रहा हो सकता है, कोई ऐसी भी cost आजाएं, जो पहले हमने जनके बारे में सोचा, और एक मांग बेटा, आपको finally मिलेगा clear advice का, के order accept करें या ना करें. All right बेटा, हमार पास एक और question, question number 2, xplc के नाम से, and let me read the question for you guys, xplc started its information technology business on 1st January 22, okay, good for them, its statement of financial position at 31st December 22, included the following balances, अगर आप देखें, बेटा, बहुस सारा है, आपर में data दियावा है, ordinary share capital है, $800,000 और एक share है $2 का, इसका मतलब बेटा, अगर हम $800,000 को divide by 2 करें, तो आपर number और shares आदेंगे, कितने 400,000, then we are share premium, revolutions of retained earning, तो विंचे ज़र आपर नॉन करेंट लियाबिटी होता है, बैंक ओट्राफ दियावा है, और यहाँ पर following information was also available, यहाँ पर बेटा कुछ information है में दी वी है, और हम जाते हैं, बेटा requirements पर requirement यहाँ पर नहीं होंगी, और requirement के लिए आपर पर question paper जो है, तो numerator में क्या आता है बेटा, share price, market price per share आता है numerator में, और denominator में क्या आता है बेटा, earning per share, price और earnings, तो सबसे पहले बेटा हमें चाहिए market price per share, तो देखते है market price per share कितनी दी वी है, note 4 में अगर हम देखें, market price per share गिवन है, 3.35 dollars, इसका बेटा है एक share आज के दिन market में कितने भी trade कर रहा है, 3.35 dollars पर, earning per share के हमें दिया वाए, EPS नहीं दिया वा, earning per share बेटा हमने find करना पड़ेगा, cash find करेंगे बेटा, EPS का एक और formula जो के में apply करना पड़ेगा, and the formula for EPS is, profit for the year, और अगर कोई preference dividend है तो वो भी बेटा हम यह माइनस करते है, divide by number of ordinary shares, profit for the year, divide by number of ordinary shares, तो सर क्या profit for the year हमारे पास available है, profit for the year सर हमारे पास available नहीं है, लेकिन हमें थोड़ा सा दिमाग लगाना पुड़ेगा इसमें, और वो यह कह रहा है बेटा, X PLC ने start किया business, and this is the first year of the business, इसका मतले बेटा, we have just started the business, this is the first year, 1st January, इसका मतले बेटा, जो भी हमने profit कमाया होगा इस साल, वो हमने retained earning में डाल दिया होगा, अगर ही कर रहा है, इसका मतले ही जो retained earning होती है, और retained earning में बेटा, एक तो profit for the year जाता है, और दूसरा यह होता है, कि अगर कोई dividends हमने pay की है, तो वो retained earning में से क्या हो जाता है, minus हो जाता है, तो हम देखते हैं सर, क्या हमने कोई dividends पे की हैं बिल्कुल, वो कह रहा है, interim dividend of 0.12 per share was paid on 1st October 2022, तो इसका मतले बेटा, इस साल हमने dividend भी पे किया है, तो अगर हम एक काम करें बिटा, जितना dividend हमने minus किया होगा, कहां से, retained earning में से, अगर हम उसको add back कर दें, retained earning में, तो क्या profit for the year आजाएगा, बिल्कुल, तो इससे total shares कितने हैं, अभी हमने देख लिया, total shares है, 400,000 shares, कैसा आएगा बिटा, dividend per share है 12 cents, और इसको multiply कर दे, 400,000 shares से, तो total dividend आगया 48,000, तो बिटा, जो retained earning है, वो dividend minus करने के बाद आता है, retained earning, और अगर हम इन दोनों को add कर दें, तो यह साल का profit होगा, और जो total profit है, इसको divide कर दे, number of ordinary shares से, तो per share पे हमें यह पता लग जाएगा, कि earning कितनी है, तो यह आ रहा है 0.18, मतलब 18 cents, तो अगर हम 18 cents कमा रहें, एक share पे, तो हम यह देखना चाहरा है, बिटा, share की price क्या है market में, market में एक share trade हो रहा है, बिटा, 3.35 dollars का, जिस पे हम कमा कितना रहें, 18 cents, तो यह पता लग जाएगा, बिटा, 18.61 times हमारी, क्या है price earning ratio, price earning ratio, बिटा, किस चीश को show करता है, price earning ratio, basically, shareholder का confidence बताता है, कि shareholder, एक share, जो के earn करके दे रहा है, कितना, 18 cents, उसको खरीदने के लिए, shareholder, इतना उतावला हुए हुए है, सही में यह word यूस करूँगा, कि shareholder, जो 18 times जादा पैसे देने के लिए तैयार है, बस वो किसी भी तरीके से चाहता है, कि यह share मुझे मिल जाए, तो बिटा, इसका जो benchmark होता है, वो होता है, 10 times price earning ratio का, anything that is above 10 times, तो वो हमारे लिए अच्छा होता है, और यह तो 18 times पर जा रहा है, इसका मतब shareholders को, company को लेकर, बहुत जादा जो है, confidence है, company के future को लेके, और इसकी growth prospects को लेके, next पर बात करते हैं, next requirement किया है, if we look at the question paper, next requirement है, dividend yield, yield किसको कहता है, dividend yield किसे आता है, जिसमें numerator में हम लेता है, dividend per share, DPS, और denominator में अगेन आजाता है, market price per share, dividend yield हमें यह बताता है, कि हम जो है, वो अच्छा एक बात और important है, यहापे मैंने लिखियो है, कि जो dividend है, उसमें सिर्फ dividend paid नहीं आता है, dividend yield में propose भी आता है, उसकी yield में आएगा, बाकी जितने भी बिटा ratios हैं, उसमें हम dividend paid लेते हैं, propose नहीं लेते, लेकिन यहाँ पर हम dividend बिटा, सिर्फ paid नहीं लेंगे, propose भी लेंगे, सही जी, तो यहाँ पर वैसे इसकी जरुवत नहीं थी है, लेकिन में आपको extra knowledge के लिए बता दिया, multiply by 100 times 100, dividend per share कैसे हैगा बिटा, dividend per share I guess already हमें given है, और अगर आप देखें, यहाँ पर बता रहें, interim dividend कितना पे एक है, 0.12, और अगर कोई final dividend proposed होता तो वो भी हम add कर लेते, dividend per share है 12 cent divided by market price, market में अगर आप देखें बिटा, एक share कितने पे trade हो रहा है, market में एक share trade हो रहा है, 3.35 dollars पे, तो dividend per share को divide करते है, market price per share times 100, तो यहाँ आजाएगा बिटा, dividend yield, yield बिटा हमें यह बताता है, कि कितना shareholder को return मिला, इसका मदा अगर एक shareholder ने 100 dollars लगा है, आपकी company के shares खरीद है, तो एक साल इंतजार करके उसको मिला क्या, उसको मिला 12 cents, इसका मदलब तकरेवन 3.5% उसको return on investment मिला, in terms of dividend, लेकिन dividend yield को बहुत ज़ादा lift इसलिए नहीं कराते हैं, उसकी वज़ा यह है कि dividend is not the only return for shareholders, shareholders को जो return मिलता है, वो दो तरीके से मिलता है, अगर आप एक company के shares खरीता है, तो एक तो आपको dividend के form में return मिलता है, जिससा capital appreciation भी तो होती है, आपकी share price भी grow होती है, इसलिए अगर dividend yield कम भी है, तो shareholder इतना परिशान नहीं होते, क्योंकि at times companies जान बूच के dividend देती नहीं है, क्यों नहीं देती ही, क्योंकि shareholder खुँद dividend नहीं लेना चाहरे है, अब सवाल याते हैं सर ऐसा कौन सा shareholder है, जिसको dividend दौर वो ना ले, उसकी वज़ा यह है कि बाद हो का dividend पे, बहुत सारी ऐसी jurisdictions होती हैं, ऐसे countries होते हैं, जहां पे dividend पे जो withholding tax का rate होता है, वो ज़ादा होता है, और जो capital gain पे tax होता है, वो कम होता है, तो shareholder intentionally कहता है, कि भाई आप हमें dividend ना दो, आपकी बड़ी महरबानी, आप जितना भी पैसा कमा रहे हो, वो दुबारा reinvest करते जाओ, उसी cost के लिए, उसी business के लिए, और फिर क्या होगा, कि जब हमें जर्वत पड़ेगी, तो हम अपना dividend खुद बना लेंगे, कैसे होम में dividend वाला concept रहता है, कि हम जो वो shares बेच के, अपना dividend खुद बना लेंगे, और भी कुछ reasons होते हैं, कि जो long term investors होते हैं, जो बड़े-बड़े हैं, तो उन लोगों का घर जो है, वो dividend पर नहीं चलना होता, तो इसलिए वो नहीं चाहते है, dividend लेना वो चाहते है, आर हमें चिलन नहीं चाहिए, यह सारा पैसा reinvest करो, और फिर जब company grow हो जाएगी, अच्छी तगड़ी प्राइस हो जाएगी, तो जब हमें जरुवत होगी, हम सारा dividend खुद वसूल कर लेंगे, शेर्स बेच के, next requirement पर जाते हैं, question में next requirement के, gearing ratio, gearing का formula क्या होते है, बड़ा simple सा formula, gearing का, formula होते है, fixed cost capital, upon total capital, multiply by 100, fixed cost capital वो capital होता है, जिसमें fixed return देना होता है, जैसा के हमारा हो गया, debentures हो गया, जैसा के bank loan हो गया, या जैसा के preference shares हो गया, इन सब के उपर जो मैंने आपको बता है, fixed return देना पड़ता है, तो ये fixed cost capital होता है, question में देखते हैं, कि क्या हमें यहाँ पर कोई fixed cost capital दिया है, बिल्कुल, यहाँ पर loan ये debentures दिया है, fixed cost capital है, कितना $1,000,000, एक ही ये fixed cost capital हम ये लिख जाएंगे $1,000,000, denominator में क्या आजाता है, capital employed, capital employed में fixed cost capital, जो debenture ये loan है, वो भी आ जाएगा, और जो equity and reserves है, वो भी आ जाएंगे, equity and reserve में बिटा, एक ordinary share capital हो जाएगा, कितना $800,000, पि reserves में और क्या है, share premium है, तो भी आ जाएगा, revaluation reserve है, तो भी आ जाएगा, और retained नहीं भी आ जाएगी, तो इस सारी चीज़े, बिटा, हम एड़ कर लेंगे, जो कि divinches है, तो भी आ जो percentage आ रही है, 9.5% आ रही है तकरिवन, जो भी precise 9.49%, अगर हम two decimal place को consider करें, तो सर, gearing से होता क्यों है, gearing अगर excessive हो तो अच्छी नहीं होती, तो सर, excessive gearing कितनी होती है, 50% जो है बिटा, आटे में नवक के वराबर समझ लेंके gearing है, तो ये तनी परिशान कुन बात नहीं है, अगर gearing बहुत ज़ादा होती है, तो इसका में रिस्क बहुत excessive होता है कि यार, business जो है वो, service ना कर पाए अपनी dead को, और business जो है वो bankrupt हो जाए, bankruptcy file कर दे, return on capital employed, तो बिटा दरहा देखते, return on capital employed का क्या formula होता है, ROCE, return on capital employed का एक अच्छा सा formula है, जिसमें profit जो लेते हैं, operating profit ये profit from operations, ये जिसको profit before interest कहते हैं, वो लेते हैं, और denominator में हम क्या लेते हैं, capital employed, capital employed में अगीन अपना पैसा भी आजाता है, गहरों का पैसा भी आजाता है, सवाल ही आता है क्या profit for the year हम निकाल चुके हैं बिलकुल, अगर आप देखें, return running में हमने dividend add back कर लिया था, तो ये हमारे पर आ रहा था profit for the year, तो सर्फिट for the year तो आगया, अब interest का कैसी नहीं, क्या इस सवाल में बिटा कोई interest दिया था बिलकुल, बिटा अगर आप देखें, 1 lakh के debentures हैं, जिस पर 5% interest है, सही, और ये हमने debenture लिये कब है बिटा, ये हमने लिये हैं July में, और year end कब हो रहा है बिटा, year end हो रहा है December, इसका मतलब जुलाइ टू डिसेंबर, अभी सिर्फ 6 months हुआ है, लोन लिये वे, तो interest भी लगेगा, half year का 6 months का, तो बिटा, 1 lakh का अगर हम 5% लगा हैं, तो ये 5000 आजाएगा, और इसका half कर दें, तो 2500 interest होगा, to be precise, तो हम interest को add back कर रहे हैं, क्यों add back करें sir interest, क्योंकि profit for the year, जो है उसमें interest, अल्लेडी माइनस हो चुका होगा, लेकिन अब हम interest को यह add back कर रहे हैं, क्योंकि हमें चाहिए बिटा, operating profit, जिसको कहते है profit before interest, सही जी, profit before interest चाहिए, तो हमने ये profit before interest निकाल लिया, denominator में बिटा, हमें चाहिए capital employed, capital employed में क्या आता है बिटा, capital employed में अपना पैसा भी आजाएगा, गेरों का भी आजाएगा, ये capital employed देखा जाए, तो हम यहां निकाल चुके है, gearing ratio के denominator में, और capital employed में, equity and reserves भी आजाता है, और debenture या preference share भी आजाता है, और profit में सब का पैसा अपना और गहरों का दौनों का, तो profit में टोटल होना चाहिए before interest, अगर denominator में इससे owner का पैसा है, तो profit भी वो होना चाहिए, जो halal profit है after interest, ये तो ये आगया return on capital employed, जितना return on capital employed, जादा उतरा business के लिए अच्छा है, ROC के बाद next requirement के आगे कुछ data दिया वह है, industry के average दिये वह है for 22, और industry average price earning ratio चल रहा है 16 times, सही और gearing चल रहा है industry average 25 times, हमें analyze करना है performance XPLC की compare करना industry average के साथ असान है, अगर आप देखो हमारा price earning ratio वो कितना है हमारी company का, वो आ रहा है आपका 18 times, 18.6, लेकिन उनका कितना है industry में on average 16 times, तो हमारा industry से भी ज़्यादा है, और जो 10 times का benchmark होता है उससे भी ज़्यादा है, तो प्राइस earning ratio ज़्यादा होता अच्छा है मैं आपको बता है, इससे पता लगता है shareholder को कितना confidence है company को लेकर, company की earnings को लेकर, तो examiner के कुछ comments पढ़ते हैं, examiner ने क्या comments यह है, XPLC जो है, उसका better PE ratio है, 18 times as compared to जो industry average है, वो कितना है, सरफ 16 times, इस विट इंडिकेट का इंडिकेट कर रहा है बिटा, shareholder को confidence है company के उपर, company के growth prospects अच्छे है, that investors have more confidence in the company, हमारे company के investors का confidence जारा है, as compared to जो overall industry के उपर लोगों को confidence है, it may indicate the share price of XPLC have been overvalued, compared to the share price of other companies, इसने ये भी बताया कि हमारी price ऐसा लग रहा है, overpriced है, overpriced का मतलब यह है, कि अगर market में earnings से 16 गुना जादा share price होती है, तो हमारी जो share price earnings से 18 times जादा है, तो हम ये भी एक इससे एक negative point आप कह सकता है, कि हमारी share price थोड़ी overvalued हुई लिए, तो अगर investor या कोई analyst इस company के share खरीद रहा होगा, तो इस वकोश शेर खरीदेगा नहीं, इस वकोश शेर बेचेगा, क्यों उबलेगा है ये price overvalued हुई लिए, और future earnings growth, इसका मतलब बिटा, shareholder को ये confidence से ये believe है, कि company की price future में और बढ़ेगी, इसलिए बहुत जादा पैसों में वो share खरीदने के लिए तयार हुआ हुआ है, तो ये होता है बिटा, आपका price earning ratio, एक और चीज़े जिसके उपर हमने बात करनी है, gearing ratio, gearing हमने बता है बिटा कि जो total capital है, उसमें से बाहर वालों का capital कितना है, तो ये होता है gearing, और gearing जो है वो कम होनी चाहिए, और बहुत जादा अगर Islamic perspective से देखें, तो gearing होनी नी चाहिए, लेकिन अगर business ये commercial perspective से देखें, तो gearing अच्छी होती है, क्योंकि gearing से जो हम बात कर रहे हैं, हम मुराद है हमारी, कि external amount कितना लगा रहा बिजनस में, और आपको पता है risk जो है, वो shareholder जादा risk ले रहे होते हैं, और devinture holders ये bank loan पे risk कम होता है, तो जो risk कम ले रहे हैं, वो return भी उनको कम देना पड़ता है, इसी लिए जो debt finance होता है, वो cheaper होता है as compared to equity finance, और दूसरी बात यह होती है, अगर हम debt के उपर पैसा ले रहे हैं, तो debt है वो एक allowable expense है, तो tax से उसमें savings होती है, जैसे आपको पता है, कि अगर हम loan लेते हैं, तो उस पर interest देते हैं, तो उससे हमारा tax बढ़ जाता है, उस amount के उपर हमें tax नहीं देना पड़ता, लेकिन अगर हम drawing करते हैं, dividend देते हैं, तो यह tax allowable expense नहीं है, तो gearing अच्छी है, लेकिन gearing excessive नहीं होनी चाहिए, more than 50% नहीं होनी चाहिए, less than 50% होनी, हमारी already less than 10% है, तो कोई परिशानी वाली बात नहीं है, industry में gearing का standard जादा है, बहुत जादा gearing होती है, 25% हमारी उससे भी कम है, तो कोई परिशानी वाली बात तो हमारे लिए है नहीं, पढ़ लेते हैं बटा क्या किया है, examine and comment, XPLC की lower gearing है, as compared to industry average, industry में 25% gearing चलती है, हमारी उससे कम है, और वो कहरा है अगर low gearing है, तो वो perceived किया जाता है, ऐसा low risk business, और अगर highly geared होगा, तो obviously बात है risk, जादा होगा, gearing कैसी मिसाल है, गाड़ी की acceleration है, गाड़ी अगर उसमें speed ही ना हो, तो गाड़ी बेकार है, सभी speed होनी चाहिए, लेकिन speed इतनी भी ना हो, कि वो गाड़ी control ही ना कर पाया, और over speeding की वैसे, कहते हैं न speed thrills, but kills, तो वही बात है, low risk means that, XPLC can be expected to remain in business, इसका मतलब है बिटा, हमारे bankruptcy होने के chances कम है, और यह ज़्यादा chance है, कि हम business में चलते रहेंगे, और हम आगे भी, हम survive करेंगे business में, low risk also means that, low fixed interest is paid, meaning more profit available to pay dividends, इसका मतलब बिटा, अगर risk कम है, अगर हम interest कम दे रहें, हमारा जो profit है, इसका एक percentage, बहुत कम percentage, interest में जा रहा है, पारवालों के पास जा रहा है, तो हम ये कह सकते हैं, कि majority जो profit है, वो घर में आएगा, का जाएगा, dividend में आएगा, majority profit, और बिटा, next requirement देख लेते हैं, I guess, ये last requirement है, और बिटा, last requirement है, one of the directors suggest, that no final dividend should be proposed, director कह करें, बहुत कोई dividend नहीं है, भागो यहां से, सहीए, advice करें, whether or not the director, should propose a final dividend, for 22, justify your answer, बिटा, होता है, dividend देने के लिए, हमें दो चीज़ें चाहिए होती है, एक तो हमें, cash, and cash equivalent, cash चाहिए होता है, और दूसरा, retained earning चाहिए होता है, retained earning बिटा, पिछले सालों में, हमने इतना कमाया था, जितना कमाया था, उतना ही dividend दे सकते हैं, उससे अदर dividend नहीं दे सकते हैं, तुस्तर अगर आप देखें, retained earning में, तो 24,000 डॉलर हमने कमाया, pass में, लेकिन वो पैसे भी तो होने चाहिए है, 24,000, पैसे अबर पर बिल्कुल नहीं है, हमारा bank minus में जा रहा है, overdraft है, तो ये बात बिल्कुल सही है, डिरेक्टर की कि अभी इस वर कोई dividend प्रोपोस करने की जर्वाद नहीं है, लेकिन इसके drawback भी हो सकते हैं, drawback भी हो सकते है, shareholder नराज हो जाएगा, और alternate अगर वो पूछे हम से, तो हम ये बढ़ा सकते हैं, कि alternate ये dividend का, कि हम bonus issue कर देते हैं, अगर हम dividend नहीं देना चाहरे हैं, तो बेटे क्या उसने फॉर बताया है, to fulfill the expectation of shareholders, dividend क्यों देना जरूर है, क्योंकि shareholder अगर expect कर रहे हैं, कि dividend मिलेगा, और अगर आप dividend ना दे, तो shareholder की नाराज़गी, मोल लेने वाली बात है, और वो क्या रहे है, dividend yield जो हम अल्रेडी बहुत कम दे रहे हैं, सही तो उसके साब से भी हमें dividend बढ़ाना चाहिए, क्योंकि अगर हम सिर्फ interim dividend पे देखें, तो dividend yield इतनी जादा नहीं है, और उसको compare किया, एक्जामन हैं किसके साथ, डेविंचर इंटर्स के साथ, अगर आप देखो बढ़ा है, डेविंचर पे इंटर्स रेट किता है 5%, और dividend पे yield है 3.5, तो बहुएस सी बात है, अगर आप डेविंचर तो low risk होता है, उस पे low return होता है, अगर आप डेविंचर वाले, जब 5% return दे रहे हैं, डेविंचर ओल्डर्स को, और अगर आपने shareholder को उससे कम दिया, तो shareholder आपको जूते मारेगा, लेकिन एक बात ये भी है, कि shareholder को ये पता है, कि अगर एक company profitable है, और अगर वो dividend नहीं भी दे रही, तो वो grow कर रही है, और वो reinvest कर रही है, future के लिए, तो ये भी एक बात हम याँ लिख सकते हैं, सभी है, तो return of shareholders जो है, वो inferior है, फिलाल as compared to outsiders, जितना हम भारवालों को दे रहे हैं, उससे कम दे रहे हैं, अपने लोगों, और वो कह रहे है, to reinforce the share price, dividend वो कह रहे है, इसलिए भी देना चाहिए है, कि reinforce the share price, इस चिस share price बहुत ज़्यादा, मुस्तेकाम होती है, सभी मजबूत होती है, जितना company dividend देती है, shareholder उस companies को ज़ादा serious लेते हैं, जो dividend दे रहे हैं, और भाई against कहा है, क्यों नहीं देना चाहिए dividend, वो कह रहे है, हाँ सही बात है, कि business के बाई इतना तो cash है नहीं, और cash हमारा already minus में, हम overdraft में जा रहा है, तो dividend की कोई तुक नहीं बनती है, यहाँ पर यह कह रहा है, और वो कह रहे है business अभी early stage पर, early stage पर कैसे बना चले है, उसने खुद बता है पहला साल है, अगर पहला साल है, अगर हम dividend अभी नहीं भी देंगे, तो shareholder मर नहीं जाएगा, उसको बो भाई थोड़ा wait करो, अभी हमने start किया है, आइस्ता इस्ता हम dividend बढ़ाएंगे, और बोलता है future को उपर business को ज़्यादा focus करना चाहिए, अपने future को, ना कि जो वो dividend उड़ाना शुरू कर दें, और वो किया रहा है price earning ratio हमारा already ज़्यादा है, तो shareholder को इतनी तकलीफ नहीं है फिलाल, क्योंकि अगर shareholder इतना नाराज होता, तो price earning ratio इतना ज़्यादा company का ना होता, suggest that the business is expected to be growth prospect, तो कह रहा है business के लिए growth prospect बहुत अच्छा है, और shareholders हो सकता है, कि फिलाल इसको भूल जहें, short term dividend को, in exchange for future long term gain, तो अगर आप समझते हैं कि भाई, ऐसा होगा, यहां पे इनोंने advice मांगे, आप से या नहीं मांगे, एक बार यह भी देख ले, क्योंकि अगर advice बोल रहा है, जी, advice का बिटा, एक mark आपको लाजबी मिलेगा, तो advice आपने कभी भी भूलनी नहीं है, सही, तो आप दोनों के equal point लिख दें, और एक mark जो है वो आपको advice का मिल जाएगा, अगर आप देखें, हमें draft accounts, यह वें draft accounts वो होते हैं, जिसके अंदर अभी कोई मस्ती बाकी है, जिसके अंदर कोई errors है, जिनको हमने भी सही करना है, अगर आप देखें, non-current assets जियागा, property, plant and equipment, आप अपने कंपनी में non-current assets को, add करके तीनों को एक साथ लिखा जाता है, property, plant and equipment, इसमें motor vehicles अगरा सब आ सकता है, लेकिन इसका नाम यह होता है, property, plant and equipment, then we have current assets, inventory, deviate rate, receable, other receable, cash और bank को मिला कर लिखते हैं, cash and cash equivalent, अगर आप देखें, equity and deserve में, share capital है, share premium, revaluations of, और retained earnings, or total equity है, जिसको total shareholder funds भी कहता है, फिर current liabilities में हमारा पास trade pables है, other pables है, और total liabilities भी हमें given है, और बिटा, the following information is also available, अगर आप देखें, यहाँ पे कुछ notes यहाँ है, 123 और requirement, बिटा, note 4-5 भी दिया, बस सही है, और बिटा, यह paper हमारा, यहाँ पर खतम होके insert, अब हम जाते हैं इसके question paper के उपर, और देखते हैं बिटा, requirements क्या हैं यहाँ पर, को समथरी की, केरा सर, explain with reference to relevant international accounting standards, IES का reference देना है, the appropriate accounting treatment for the items in, information 4, तो information 4 में भाई, जो मस्ती है, उसके बारे में मैं बताना है के, note 4 में हमने क्या किया, note 4 पढ़ लेते हैं बिटा, केरा सर, carrying value of the motor van is 27,000, carrying value क्या होती है, netbook value कैसे आती है, cost में से अगर accumulated depreciation minus करें, तो क्या आती है, carrying value, also known as, NBV netbook value, was included in the value of non-current assets on 31st December, सही बिटा, जो closing, property plant and equipment दिया है, उसमें motor van included है, क्या रहा है motor van को हमने review किया on that date, it had a value in use, तो बिटा, value in use क्या होती है, इसका मदा अगर हम इस van को use करें, तो इसकी lifetime से हम कितना फाइदा उठा सकते हैं, 23,200, और वो क्या अगर हम इसको sold कर दे, sell कर दे, तो कितने में बिकेगी, 24,500, लेकिन selling cost हमें बरदाश्ट करनी पड़ेगी, 1,800, तो basically यहाँ पर, जो हमें adjustment करनी है, वो है IAS 36, जिसका नाम है impairment of assets, impairment क्या होता है बिटा, जब भी आपके non-current asset की value में permanent decline हो जाए, due to some reason, तो वो क्या कहा जाता है sir, impairment, तो हर साल बिटा, हमने अपने non-current assets की impairment testing करनी पड़ती है, चाहे वो tangible asset हो या intangible हो, और यह impairment होती है, impairment कैसे find करते हैं बिटा, दो values को हम compare करते हैं, एक होती है caring value, जो के netbook value होती है, और एक होती है हमारी recoverable amount, क्या नाम होता है sir, recoverable amount, अब recoverable amount क्या होता है, कि इस asset से maximum recover कितना हो सकता है, अगर caring value ज़ादा है बिटा, और recover हो सकता है कम, तो जितनी caring value ज़ादा है, caring value को हम कम करके recoverable amount पे लेंगे, और recoverable amount कैसे है आगा sir, दो values में से higher value उठाएंगे, एक होती है sir, value in use, use करके कितना फाइदा मिलेगा, और एक होती है हमारी NRV, net realizable value, तो अगर आप देखें बिटा, इस सवाल में value in use है 23,200, और NRV कैसे निकालेंगे बिटा, selling price लेंगे 24,500, minus करतेंगे selling cost 18,000, तो अगर आप देखो बिटा, इसकी NRV है, non-current asset की, motor van की 22,700, लेकिन, इसकी value in use है 23,200, तो बिटा, higher value कौन सी है, higher value है 23,200, तो सवाल ही आता है, इसको बेचने में फाइदा है, या use करने में फाइदा है, use करने में फाइदा है, क्योंकि value in use जादा है, अब value in use जो है, वो इस question में हमारा कहला है, recoverable अभाऊंग, दोनों में से higher value, तो recover कितना हो सकता हो 23,200, लेकिन हमने asset को कितने में रखावा है, 27, इसका मतलब भाई हमने अच्छा काम नहीं किया, हमने asset को जादा amount पे रखावा है, जितनी उसकी उकात है, तो हमें काम करेंगे, asset को write down करतेंगे, 27,000 से इसको कहां लेंगे, 23,200 पे लाएंगे, तो कितना difference आ रहा है, 38,000 तो इसका मतलब 38,000 से हमने asset को write down करना चाहिए, और ये impairment है, और इसको income statement में, अगर expense भी book करेंगे, या अगर income statement बना चुके, तो retained earning में adjustment करतेंगे, बात ही किये, लेकिन अगर income statement नहीं बनाई, तो फिर हम retained earning में नहीं ले जा सकते, हमें income statement के थुरू ले जाना पड़ेगा, और asset को भी write down करतेंगे, SOFP में, property plant हैने को उत्माएं, तो गटा examiner के कोई comments पढ़ लेते हैं, examiner ने क्या comments जी हैं, caret sir, recoverable amount जो होता है, दोनों में से higher value होती है, लिकिन दो value में से, एक होती है, fair value minus cost to sell, जिसको आप NRV कहते हैं, इस case में fair value कितने में बिकेगी, 24,500, और कितना इस पे खर्चा होगा, बेचने में 1800, तो गटा, NRV है 22,700, और value news कितनी दी भी है 23,200, तो दोनों में से higher value उठा लें, बेचने में higher value 23,200, इंपेर्मेंट कैसे fine करेंगे बेचा 38,200, जो कि difference होता है, किसका carrying value का carrying value होती है, netbook value, in this case, it is 27,000, और ये exceed कर रहे हैं, किससे sir, recoverable amount से, बाय है, how much 38,200, तो इसको बेचा हमने write-down करना चाहिए, और ये जो expense से, ये income statement में book हो जाना चाहिए, और जो asset की value है, non current asset की, वो भी write-down कर देनी चाहिए, कहां पर बेटा, हमारी SOFP के अंदर, तो बेटा, ये होता, IS 36, impairment of assets, next देखते बेटा, next requirement में क्या पुछते examiner, एक तो इसने working 4 करवाई है, हमें note 4, और वो कह रहा है, note 5 के बारे में बताओ, क्या होगा, note 5 को पढ़ते क्या करें सर, कह रहा है, in December में एक employee है, वो injured हो गया, office premises में, बहुँ, बहु, आल्ला खेर करें, और वो कह रहा है, legal proceedings have started, legal proceedings start हो गई, कि वो जो employee होगा, उसने ये उसके घरवालों ने case कर दी, हमारी company के उपर, कि वह आप लोग अपने staff का खयाल नहीं रखते, company का जो lawyer उसने advice की है, कि T-Limited will probably be found liable, and the compensation would be 9,000, तो lawyer कह रहा है, हाँ ये तो बहुत जादा severe हुआ, और उसका server पढ़ गया, और आपको 9,000 dollar compensation देनी पड़ेगी, उसके experience के इसाब से, lawyer का experience ये कहता है, as the case will be heard in court in April, इसका मनब उस फैसले की अभी सुनवाई नहीं होई, और वो कब होगी, अगले साल होगी April में, और अभी हम खड़े में December 22 में, directors ने अभी तक account नहीं किया, for the compensation, तो बटाई ये जो compensation होती है, इस तरह की यहाँ पर IS-37 अपला होता है, जो तीन चीज़ों को cover करता है, provision, contingent liability और contingent asset, provision के book करने के लिए, IS-37 बताता है भाई, तीन शरायत हैं, तीन conditions हैं, जब वो तीनों conditions meet हो जाएंगी, तो हम provision को एधन expense book करेंगे, और एधन liability भी इसको record करेंगे, कौन सी तीन conditions होती हैं सर, पहरी condition है present obligation, presently हमारोपर obligation होनी चाहिए, कि हमें पैसे देने पड़ेंगे, present obligation के बाद दूसी चीज़े बेटा, probable outflow, सही है, probable outflow का मतलब more than 50% chances हैं, कि इस case को settle करने के लिए, इस liability को settle करने के लिए, पैसे देने पड़ेंगे, सब ये probable outflow, और अगर more than 50% chance नहीं है, less than 50% chance है, तो ये possible outflow कराएगा, और in that case हम provision book नहीं करेंगे, बलके उस liability को सिर्फ notes में लिख देंगे, कि ये liability है, फ्यूचर में इतना खर्चा आ सकता है, कितना होगा हम आपको फ्यूचर में बता देंगे, और ये कहलाता है contingent liability, लेकिन इस case में अगर आप देखें, प्रेजेंट अब हमने जो है, वो pass में कोई ऐसी हरकत किये, जिसकी वज़ा से हमारे पर obligation आ गई है, अब अगर आप देखें, लीगल प्रोसीडिंग स्टार्ट हो चुकी है, तो इसका वज़ा हमारे पर प्रेजेंट obligation है, लायर कहरा है भई, प्रोबेबल का मतलब होता है, अगर किसी काम के होने के chance, ना होने से ज़ादा हो, तो वो कहराता है भई, प्रोबेबल है कि ये काम होगा, तो more than 50% chance है, पैसे देने पड़ेंगे, दूसरी condition में meet और ये, reliable estimate भी meet हो रहे है, कि भई, लायर ने खुद बता दिया, 9000 डॉलर जो हर जाना देना पड़ेगा, उसको और उसकी family को, जो उसने suffering उठाई है, हमारी negligence की जासे, तो बटा यहां पर provision book होना चाहिए, और उसको हम expense में डालेंगे, 9000 डॉलर को, और इसकी हमें एक liability भी book कर लेंगे, तो ये IS-37 apply हो जाएगा, तो पढ़ लेते हैं भई, क्या करा, IS-37 provision contingent liability and contingent assets, contingent assets बात में कभी हम cover कर लेंगे, कह रहा है, incident occurring in December 22 is a past event, क्या कह रहा है सर्थ, ये कह रहा है कि ये जो incident है, जो हो रहा है, ये past event है, क्योंकि past में हमने कोई ऐसी अरकत की है, जिसकी ऐसे employee injure हो गया, ये past event है, on the basis of the legal advice, जो हमारा lawyer हमें advice दे रहा है, प्रोवेबल है कि हमें पैसे देने पढ़ेंगे, और हमने compensation के पैसे देने पढ़ेंगे, इसमें हमारा ही कसूर देखा जा रहा है, सही है, ये एक liability हम book कर सकते हैं, provision 9000 should be made, for the year ended 31st December, तो हमें ये liability अपने पास book कर लेनी चाहिए, तो ये है आपका IAS 37, नेक्स requirement देखते हैं बटा, question में next requirement क्या है, करेज सर, prepare a statement showing the adjusted retained earnings, तो retained earnings को बटा, हमने क्या करना है, adjust करना है, तो सर, देखते हैं, पहले से retained earnings कितनी पढ़ी भी थी है हमारे पास, यहां जो बटा, SOFP दी वी है, वो draft है, और इन्होंने SOFP बनाई है, लेकिन सही नहीं बनी, इसमें कुछ errors है, तो हम start करेंगे इस retained earnings से, जो के draft है, और draft होती है जिसमें भी कुछ errors है, जिनको हमने fix करना है, अब एक एक करके देखते हैं, कौन कौन सी adjustments यहां पे हमने करनी है, तो एक बार notes पढ़ लेते हैं, notes में क्या करें, और notes सारे के सारे हमें दिये हैं, insert के अंदर, एक एक करके देखते हैं, बाटा, note 1, कह रहे सर, अब proposed dividend of 0.05 per share, had been accounted for, and set against retain earnings, बाटा, आपको पता है, proposed dividend की तो कोई entry नहीं बनाते, लेकिन इन्होंने क्या किया, proposed dividend की entry बना दिये, had been accounted for, इसका बलए entry बना दिये इन्होंने, और set कर दिया है, against retain earning, तो बाटा, normally हम entry क्या बनाते हैं, जब हम dividend pay करते हैं, हम entry बनाते है, retain earning debit, retain earning को कम करते हैं, और bank credit, लेकिन यहां पर चुके dividend अभी तक pay नहीं हुआ, से propose किया है, लेकिन वो कह रहा है, हमने entry बना दी, तो इन्होंने इसको liability में book कर लिया होगा, सही है, और यह जो liability होती है, यह trade payables भी नहीं आता, इन्होंने इसको other payables में book कर लिया होगा, और इन्होंने इसको retained earning में से minus कर दिया, तो सर्व हम देखते हैं कि इन्होंने गलत किया, अब हम retained earning को जो कि इन्होंने कम कर दिया, उसको दुबारा add back कर देंगे, सर्व डिविडेंट पर share कितना है, 0.05, और total shares कितने सर, 4 lakh dollars है capital, और एक share कितने का है बिटा, 1 dollar का, तो हम एक काम करेंगे, 4 lakh shares into 0.05 कर लेते, और उसको add back कर देते, proposed dividend को, क्यों add back कर रहें बिटा, क्योंकि ये dividend तो, entry बननी नहीं चाहिए, लेकिन हमने गलती से बना दी, और हम retained earning को, जिसको कम कर दिया तो, दुबारा बढ़ा देते हैं, next जिकते बिटा, जुलाई में इसी साल किये, on the same day, T Limited also paid 8,000, for a 4-year repairing contract, starting on that date, क्या मतलब सर, हमने एक repairing contract भी लिया है, कितने का, 4 साल का repairing का contract लिया, और, कह रहें कि, total amount 50,000, have been included in machinery account, अब देखें, हमने गलत किया, क्योंकि जो machine है, वो तो 42,000 किये, जो 8,000 है, यह capital expenditure नहीं है, यह revenue expenditure है, क्योंकि रिपेरिंग कॉस्स जो होता है, वो expense होता है, वो asset नहीं होता, तो इन्होंने यह repairing को भी क्या कर दिया है, asset में charge कर दिया है, जो पहले हमें asset से निकालना पड़ेगा, युसी बात है, वो depreciation है, 20% per annum है, reducing balance method है, diminishing भी कहते हैं इसको, with a full year depreciation in the year of purchase, तो आप दर आप देखते हैं क्या मसला है, पहलों मसला यह बिटा, कि जो repairing cost है, यह तो हमारा expense में जाना चाहिए, लेकिन हमने उसको क्या treat कर लिया, as an asset, तो पहली बात है बिटा, इसको asset को कम करके expense में डालेंगे, अब यह जो 4 साल का repairing contract है, बिटा, कितने का, 8,000 का, अगर 8,000 का 4 साल का है, तो एक साल का repairing का cost कितना है, बिटा, expense 2,000, लेकिन यह हमने, चुके 1st July में contract लिया है, चुके machine भी 1st July में खरी दिये, और year indoor है December में, तो यह 2,000 भी हमने इस साल use नहीं किया होगा, आदा use किया होगा इसका 1,000, तो बिटा, repairing expense इस साल charge होना चाहिए, कितना 1,000, एक तो यह हम charge करेंगे, retained earning के against, दूस्ता problem यह है कि बिटा, यह जो depreciation हमने charge किये, यह over charge हो गई होगी, क्यों, क्योंकि asset की cost किया थी बिटा, 42, और repairing contract कितने का था, 8,000, लेकिर हमने पूरा 50,000 को depreciate कर दिया, जो कि गलत किया, तो जो 8,000 expense था, उसको गलती से हमने asset समझ के, उस पे भी depreciation charge कर दी, जो कि नहीं करनी चाहिए थी, तो अगर हम 8,000 पे लगाएं, बिटा, कितना percent, 20 percent, तो 1600 एक ऐसी depreciation है, जो कि नाजाइज है, जो कि नई book होनी चाहिए थी, तो अब हम depreciation को कम करेंगे, जब depreciation, बिटा, expense कम होगा, तो हमारी retain earning क्या हो जाएगी, बढ़ जाएगी, अब देखें, एक तीर से दो शिकार है, दो इन्होंने गलतियां किये, एक error करने की वैसे, पहली बात जो repairing expense चार्ज नहीं किया, वो हम चार्ज करेंगे, 8,000 अगर बिटा, पूरे साल का है, तो आदे साल का कितरा होगा, यह होगा 1,000, यह कैसे किया है भई, अगर साल में 12 महीने होते हैं, तो चार साल में 48 मंथ होते हैं, और 48 में से सिर्फ 6 मंथ का हमने अभी तेक यूज किया है, मतलब आदे साल का सही है, तो यह हम half upon four कर देते, 0.5 upon four तो भी answer सेम आता, 8,000 into 0.5 upon four, तो देखें, यह आएगा, अगरा चार साल में से आता साल, उसके बाद बिटा, जो depreciation नाजाइस बुक की थी, जिसकी वैसे हमारा profit क्या हो गया था, बढ़ गया था, अब हम depreciation को कम करेंगे, तो हमारी retained earning क्या हो जाएगी, बढ़ जाएगी, तो 8,000 का 20% कितना आगी है साल है, 1,600 आगे, बात आगे बढ़ाते हैं बिटा क्या करें, the only property of T-Limited was revalued upward by 60,000 2 years ago, करें एक ही property है जिसको हमने 2 साल पहले revalue करके, उसमें gain बुक किया था, 60,000, और ये देख लेते हैं कि सवाल में gain पढ़ावा है या नहीं, बिलकुल revaluation reserve पढ़ावा है बिटा, 60,000, entry क्या बनाई होगी, property debit और revaluation reserve credit, ये तो सही कल लिए आपने, करें, this property was revalued again, दोबारा property के value change होई है, और लेकिन this time gain नहीं हो रहा, बलके loss हो रहा है, करें, decrease in value of 35,000 have been set against retainer नहीं, अब देखें, होता है ये बिटा, कि property के revaluation के कुछ rules है, rule ये बिटा, कि जब पहली दफ़ा, asset के value बढ़ती है, तो हम वो जो gain है, वो income statement या retained earning में नहीं ले जा सकते, क्योंकि वो एक unrealized gain है, वो book होना चाहिए, बिटा, कहां पर, वो book होना चाहिए, revaluation surplus के अंदर, revaluation reserve के अंदर, जैसे के इन्होंने किया property debit और revaluation reserve credit gain बुक कर लिया, अब एक asset है, जिस पे पहले से gain पढ़ावा है, अगर उस पे loss होगा, फिर क्या करेंगे, पिटा, जिस asset पे पहले से gain पढ़ावा है, अगर अब उस asset पे loss होगा, तो बजाए इसके, कि हम वो जो loss है, पूरे का पूरा income statement में ले जाए, पहले हम उसको set off करेंगे, against revaluation reserve, तो अगर आप देखें, पहले से 60 का gain पढ़ावा है, और अब loss कितना हो रहा है, 35 का, वो 35 का loss से, बटा, retained earning को कम कर दिया, जो के गलत किया, अब retained earning को हम दुबरा बढ़ा देंगे, retained earning बढ़ेगी तो credit, और revaluation reserve को क्या कर देंगे, debit, तो basically retained earning को हमने बढ़ाना चाहिए, किसे, जो हमने wrongly, जो है वो retained earning में loss बोग कर दिया, सही हो जी, तो आगे बढ़े बढ़ाते हैं, यह तो हमने पहले कर ली थी, impairment थी, कि एक asset जिसकी cost जादा थी, carrying value जादा थी, और recoverable amount कम था, तो 3800 की impairment हमने book करनी है, और impairment loss, जिससे हमारा profit कम होगा, तो retained earning भी क्या हो जाएगी, बटा, कम हो जाएगी, due to impairment loss, और आखरी यह भी हमने कर लिये, कि customer ने, sorry, customer है, employee है, employee ने हमारे उपर case कर दिया, और हम liable है, तो future में ऐसा लग रहा है, हमें पैसे देने पुड़ेंगे, तो इसका हम compensation का expense book कर लेंगे, और liability भी book कर लेंगे, compensation की वैसे, हमारा क्या होगा, हमारा profit कम हो जाएगा, तो provision बुक कर लेंगे, compensation का 9,000, और final answer आ रहा है, revise retained earning आ गई, 128,800, तो इस इस दे वे कि हम जो है, उसको retained earning को क्या करेंगे, adjust करेंगे, और नेक्स requirement देख लेते question में, question को खतम करते, next requirement है, हमने बनानी है, SOFP adjusted, तो adjusted या revise, SOFP बनानी है, SOFP बहुत असान है, बच्पन से बनाते वे आ रहे, कैसे बनती है जी, सबसे पहले, sir, assets, उसके बाद non-current assets, और normally तो आपको बता है, three columns बनाते है, cost accumulated और net book value, लेकिन होता है, बटा के company के अंदर जो है, वो normally, जो है एक या दो column काफी होते, क्योंके company जो है, वो normally details show नहीं करती, कि cost इतना है, accumulated depreciation इतनी है, net book value इतनी है, अगर आप देखे, इन्होंने one column में बनाई है, लेकिन अगर दो column करते हैं, तो वो जादा बेतर होगा, तो अगर आप देखे, property, plant and equipment पहले से पढ़ावाए, कितना 425,000, अब इसमें देखते, बटा क्या के adjustment समने करनी है, property, plant and equipment पे, और इसकी workings, I guess मैंने next page पे show की है, तो देख लेते बटा, ये rough working इसकी हाँ पे show कर देते हैं, तो पहले से कितना पढ़ावाए, हमार पर property, plant and equipment 425,000, अब एक एक करके adjustment देख लें, और बता दें, कौन सी adjustment PPE को affect कर रही है, property, plant and equipment को, कहले बटा, machine जो थी, वो हमने 42 के करी दी थी, लेकिन जो हमने क्या कर दिया, repairing cost को भी डाल दिया था, asset में जो के गलत किया था, तो हम repairing cost को 8,000 को हटा देंगे, किसमें से machine की value में से, सही है repairing cost, दूसरी बात ये बटा कि repairing cost add करने के जैसे, asset की cost बढ़ गई थी, तो हमने depreciation भी जादा चार्ज कर दी थी, जादा depreciation चार्ज करने के जैसे, नाजायस depreciation चार्ज हो गई, तो हमारे asset की value कम हो गई थी, तो अब हमने जो excess depreciation चार्ज की, उसको add back कर दें, ताकि हमारे asset की book value दुबारा बढ़ जाए, और asset में एक और मसला भी था, I guess, impairment testing भी थी, और revaluation में non current asset पे तो कोई मसला नहीं आया, सिर्फ retained running और revaluation reserve का मसला था, और यह जो थी carrying value यह अब गिर चुकी है, impairment हो गई है, तो impairment 3800 हम book करते हैं, जिससे non current asset की value और कम हो जाएगी, non current asset की revised value कितनी आ रही है, 414,800, तो यह हम लिख लेते हैं, non current asset की value 414,800, non current assets की बाद क्या आता है, current asset जिसमें सबसे पहले आती है, आपकी closing inventory, I guess closing inventory में कोई adjustment नहीं है, तो isolated आ जाएगा, यह values मैं यह आँसर उठा रहा हूँ, सारी आपकी drop balance sheet में से, नहीं, trade receibles में तो कोई मस्ती नहीं है, तो बटा, वो as it is लिख देते हैं, trade receibles, उसके बाद क्या दियावाइ, सवाल में sir, other receibles दियावाइ, prepaid expense to accrued income, तो देखें, यहाँ पे other receibles दियावाइ, 6000, तो क्या हमारे उपर कोई other receibles और है, prepaid, या कोई पैसे बलकि एक adjustment है other receibles में, एक adjustment किये examinant है, और वो देख ले, भाई, कौन सी adjustment है, जो other receibles में आरी है, एक बार पीछे जाके देख लेते हम, asset को repair किया है, हमने, जी बटा, other receibles में यहाँ पे एक adjustment थी, और वो था maintenance का contract, अगर हम पढ़ें बटा, यहाँ बस सवाल में इसने एक बाद बोली थी, कि हमने जो 8,000 गलती से asset में add कर दिया था, वो basically 4 year का contract था, तो basically बटा, यह prepaid expense है, कि हमने repairing के पैसे दे दिये, लेकिन अभी तक हमने repairing करवाई नी, तो basically बटा, हमने पैसे दिये 8,000 कितने के, 4 सालों के, सही है, और हमने उसमें से साड़े 3 साल तो अभी तक use नी किये, तो हम इसको कर देंगे बटा, 3.5 years upon 4 years, तो 7,000 की जो payment है बटा, वो future में हम utilize कर सकते हैं, तो यह prepaid expense है के repairing के पैसे दे दिये, लेकिन अभी तक हमने service नहीं ली, तो यह prepaid आजाएगा अधर receeables के अंदर, इसके लाबा cash and cash equivalent पैसे दिया वह, उसमें कोई adjustment नहीं है, तो पैसे current assets को मैंने add कर लिया, non current plus current asset is equal to total assets, तो यह assets side आगए, पैसेट के बाद क्या आता है, capital and liability और यह जो हमने working कर लिए property, plant, equipment की, आगे बाद बढ़ाते है, equity and reserves, equity and reserve में बिटा share capital दिया वह, कोई हमने ने share तो I guess issue किये नहीं, तो ordinary share capital इसी तरीके से लिख देंगे कितना है, four lakh dollars, बिटा as it is आगए, उसके बाद इस share premium, share premium में I guess उसमें भी adjustment नहीं है, adjustment revaluation reserve में, share premium में कोई adjustment नहीं, जी, revaluation reserve में बिटा adjustment है, और वो ये, कि हमें या, revaluation reserve दिया वे 60,000, लेकिन property जिसका rate पहले बढ़ा था 60 से, अब उसी का rate कम भी हुआ है, asset का, तो बिटा जितना rate बढ़ा था, उतना हम rate गिरा सकते हैं, और जो rate गिरेगा, तो हम उसको जो अगर gain है, unrealized तो उसको हम book ना करें, assets को profit को overstate ना करें, लेकिन loss है, तो expected loss को anticipated loss को फोरण बढ़ कर दें, तो ये जो बिटा, asset की value गिरी, तो वो retained earning में charge करने के बजाए, फिलाल हम उसको revaluation reserve से set off कर देंगे, क्योंकि पहले से gain हमार पास, बढ़ा बाद, सही, retained earning अगर आप देखे, अभी हमने revise find कर लिए, और ये हमने निकाली है, पार B में कितनी आ रही है, 128,800, तो ये हम लिख देंगे, यहाँ पे 128,800, जो के पार B में हम already find कर चुके हैं, चाहे तो यहाँ पे reference लिख देते हैं, यह हमने data consult होटा है, retained earning का part B की requirements, आप पता है, equity का total होता है, उसका एक अच्छा सा नाम होता है उसका नाम होता है, total shareholder funds, सही है, यह equity का total होता है, total shareholder funds, assets होगया, equity होगया, उसके बाद liability, पहले non current liability हाती है, लेकिन इस सवाल में कोई non current liability debentures वगरा है नहीं, तो हम directly current liability लिख देते हैं, जिसके अंदर trade payables है, उसमें भी कोई adjustment नहीं है, और जो other payable है, उसके अंदर adjustment है, other payable में क्या adjustment है, पहले से other payable दिया है, 39,000, और देखते हाँ, यह जो proposed dividend था, इन्हों ने, इसको हम assume कर रहे हैं, current liability में other payable में show किया होगा, क्यों, क्योंकि dividend pay तो हुआ नहीं है, अगर pay हो जाता तो, बिटा, क्या entry बनाते हैं, entry बनाते है, bank credit और retained earning debit, इन्हों ने retained earning को debit कर दिया, गलती से, जो नहीं करना चाहिता, proposed dividend के entry नहीं बनती, और bank को credit करने के बजाए, इन्हों ने उसको liability में book कर लिया होगा, other payable को, तो बिटा, जितना dividend हमने book किया था, वो हम क्या कर देते हैं, फिलाल, minus कर देते हैं, क्योंकि dividend जो है, अगर propose हो रहा है, या announce हो या declare हो रहा है, यह हमारे उपर कोई liability अभी नहीं है, सिर्फ dividend जब pay होता है, तो उसको हम entry बनाते हैं, directly bank से, और जब propose की कोई entry नहीं बनाते हैं, और दूसरा बिटा, एक और adjustment थी, और वो यह थी, कि हमने क्या किया, बिटा, हमने यहां पर एक compensation cause बुक किये, 9000, जो के हमारी liability है, वो भी हम क्या करेंगे, current liability में, other payable में add करतेंगे, provision for compensation, तो बिटा, हम इनको add कर लेते हैं, asset side हमेशा बराबर आनी चाहिए, किसके equity and liability के, और अगर आप देखे, capital and liability side भी ही आ रहे है, और total assets भी इतना ही आ रहा है, बिटा, this way हमने कहा कर लिया, SOFP complete कर लिया, और SOFP हमारी balance होगे, बिटा, एक और requirement बाकी है, question में वो भी देख लेते हैं, और requirement कहा है हमारे पास, sorry, यह थोड़ा सा confusing होगे, दो-दो papers करने के बाद न, और वो सही होता था, यह एक ही में चेक करना, analyze करना, और वो अपना opinion देना, कि क्या accounts true and fair position show कर रहे हैं नहीं कर रहे हैं, यह देखना कि management जो है, उन्होंने जितने figures लिखे हैं, वो कोई misstated figure तो नहीं है, साही, और वो यह भी देखेगा, auditor के, जो company है, उसने IS को follow किया है, नहीं कि international accounting standards, और जो company का law है, उसको abide किया या नहीं किया, और जो assets है, उनको safeguard किया हुआ या नहीं किया हुआ, सब यह यह सारी चीज़ों के बात करने हैं, to examine the books and accounts, सही books का मतलए, वो जो day books वगरा हो गए, और accounts, income statement और SFP जो बनाएं, to ensure that the financial statements comply with legal requirement law हो गया, and accounting standards, accounting standards को follow कर रहे हैं, to verify the value and existence of assets and liability, एक तो यह asset exist कर भी रही हैं नहीं कर रहा, liability exist कर भी रही हैं नहीं कर रही, कोई फर्जी asset तो नहीं डाले हैं, dummy assets तो नहीं डाले और यह जो liabilities हैं, यह assets यह वाकई में मौझूद भी हैं या नहीं, कि ये चेक करना, सैंप्लिंग वगरा होती है तो परेपर audit report, audit report बनाना और report में वो comment करेगा auditor के क्या accounts true and fair position show कर रहे हैं या नहीं कर रहे या कोई fraud या error तो नहीं है या कोई misstatement तो नहीं है तो बेटा ये सारे काम है auditor के जो auditor करेगा during the course of audit तो आई हो बेटा आप लोगों को ये पेपर समझ में आया हो ओके बेटा थैंक यू, अपना खायल रखें और अच्छा score करें exam के अंदर